हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत। आज मैं आप लोगों को omesec rd capsule के बारे में बताऊंगा। omesec rd capsule क्यों आपके घर में होना जरूरी है, कैसे इसे लेना होता है, किन किन प्रॉब्लम्स में इसे यूज किया जाता है, क्या इसके नुकसान देखने को मिलते हैं, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप वीडियो को शुरू से लेके एंड तक जरूर देखें ताकि आप कोई भी जानकारी मिस ना कर सको। omesec rd capsule एक बहुत ही लोकप्रिय और डॉक्टर द्वारा सबसे ज़्यादा लिखे जाने वाले दवाओं में से एक है। मेडिकल स्टोर पे सबसे ज़्यादा ये दवा बिकती है। यह एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। इस एक स्ट्रिप में 10 कैप्सूल होते हैं और इस 10 कैप्सूल का जो प्राइस है वो है चौवन रुपये, यानी fifty four rupees only. Company इसे बनाती है ranbaxy और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है। इसमें होता है ओमीप्राजोल 20 mg, डोमपेरिडोन 10 mg। इन दो दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है और ये जो दवा है आपको हर मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाती है। इसके लिए किसी प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो दवा है किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ की जाती है और क्यों ये घर में होना ज़रूरी है। देखिए, जिन लोगों के पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है ऐसी कंडीशन में इसे दिया जाता है, या फिर किसी ने ज़्यादा खाना खा लिया है, खट्टी डकार बहुत ज़्यादा आ रही है, ऐसी कंडीशन में इसे दिया जाता है, या फिर किसी को बदहजमी की प्रॉब्लम हो गई है, ऐसी कंडीशन में भी दिया जाता है, या फिर किसी को उल्टी हो रही है उस कंडीशन में भी इसे दिया जाता है, या फिर किसी के सीने में, गले में, पेट में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है गैस की वजह से, तो ऐसी कंडीशन में भी ये दिया जाता है, या फिर किसी को बहुत ज़्यादा पेट टाइट टाइट और पेट में दर्द महसूस हो रहा है तो ऐसी कंडीशन में भी इसे दिया जाता है। इन सारी प्रॉब्लम्स में ये बहुत ही अच्छा काम करता है, इसीलिए ये घर में होना बहुत ज़रूरी है। किसी को भी दिक्कत हो आप इस दवा को दे सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दवा को कैसे लेना होता है। देखिए, जब भी आपको प्रॉब्लम लगे तब आप इसका एक कैप्सूल ज़रूर ले लें। अगर दिक्कत दो चार दिन से ज़्यादा हो रही है तो आपको एक कैप्सूल रोज़ खाली पेट सुबह नाश्ते से आधे घंटे पहले पानी के साथ लेना होगा। इस तरीके से इसे लेना होता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दवा को लेने से क्या नुकसान आपको देखने को मिल सकते हैं। देखिए, इससे कुछ खास नुकसान देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, जब आप इस दवा को लेते हो और लेने के बाद आपको बहुत ज़्यादा शरीर पे चकते रैशेज होने लगे तो समझ लीजिए कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको खुजली होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको घबराहट महसूस हो तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। और जब ये दवा सूट ना हो तो इस दवा को रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिलें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार।